हेलो एवरीवन, मैं मिथुन सिंह स्वागत करता हूँ आप सभी का। आशा करता हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। बिहार शिक्षक भर्ती 2.0 यानी कि जो टीआरई का एग्जाम है, टीचर रिक्रूटमेंट एग्जाम जो है वो सेकेंड फेज में एग्जाम को कंडक्ट कराने की बात जो है अतुल प्रसाद जी के द्वारा बिल्कुल कह दी गई है। 2 दिसंबर को जो है एग्जाम आपको देखने को मिल जाएगा और हार्डली, I repeat hardly जो है आपको 10 से 12 दिनों के अंदर अंदर जो है नोटिफिकेशन भी दिख जाएगा। ऐसा मैं किस बिना पे कर रहा हूं, किस ऑफिशियल न्यूज की बात हो रही है, सारी जानकारी आपको मिल जाएगी। वन मोर थिंग, इस वीडियो में देखिए, ये वीडियो देखने का क्या पर्पस होना चाहिए आपका, किस सब्जेक्ट से कितनी रिक्रूटमेंट आएगी ना, ये जानकारी आपको यहाँ से मिल जाएगी, चाहे वो नाइन टू टेन हो, इलेवन ट्वेल्व हो या फिर सिक्स टू एट हो। बाय the way, दो तीन कुछ कुछ जो की पॉइंट है वो मैं बता दूं, फिर वीडियो में डिटेल से हम लोग सारी बातों को चर्चा करेंगे। पहली बात देखिए, पहली बात यह है कि कोई भी अदर स्टेट वाले भी इसे अप्लाई कर सकते हैं, ये बातें तो चलिए सबको पता है, ये ओपन सीक्रेट है, यानी कि ओपन बुक की तरह हो गई है, सब इसे जानते हैं। दूसरी बात, आप जो है जिन लोगों ने एस्टेट का एग्जाम दिया है nine to ten, eleven to twelve, वो अप्लाई कर सकते हैं। जिन्होंने एस्टेट को कटअप को पार किया है, यानी कि जिनकी जिस ओबीसी से, एससी, एसटी या फिर जनरल से हैं, जिस कैटेगरी से हैं, जनरल के लिए पचहत्तर परसेंट, I mean जो पचहत्तर नंबर है वो कटअप रखी गई थी। अगर वो आप पार कर जाते हो तो डेफिनेटली आप जो है आने वाले नाइन और नाइन टेन और इलेवन ट्वेल्व के लिए अप्लाई कर सकते हो। और सिक्स टू एट के लिए सी टेट का पेपर टू क्वालिफाई होना चाहिए। तो चलिए अब सीधे मैं आपको सीधे डिटेल जो है इन्फॉर्मेशन जो सरकार के द्वारा दी गई है वो मैं आपको दिखा देता हूं। ये देखो, ये लेटर है, यहां से आप देख पाओगे लेटर में क्या लिखा हुआ है, बिहार सरकार शिक्षा विभाग। आगे बढ़े उससे पहले मैं आपको बता दूं, मैंने बीपीएससी ट्री टू के लिए यानी कि फेज टू के लिए जो है वैकेंसी के लिए जो है अभी से ही सितंबर महीने का जो है मैंने करंट अफेयर्स आप लोगों को पढ़ा दिया है। उसकी लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, प्लेलिस्ट में भी जाकर आप उसे देख सकते हो। बीपीएससी टी फेज टू के नाम से वहां पे दे दी गई है, वो जाकर आप देख सकते हो, ठीक है, पहली बात। और आगे देखिए यहाँ पे महालेखाकार, अब देखिए महालेखाकार जो लेखा और हकदारी है इनको क्यों भेजा गया। देखिए सरकार जब भी नई भर्ती लाती है ना, तो क्यों नई भर्ती और कैसे ला पाएगी भर्ती, इनको पैसे देने होंगे, तो ये काम ये करता है, है ना। तो यहाँ से जो है अप्रूवल लेने की बात की गई, यहाँ से देखिए वित्त विभाग के द्वारा जो है बातें की गई है। अब मैं कलर थोड़ा ब्लैक कर लेता हूं और हम लोग जो है चीजों को और आसानी से समझने की कोशिश करेंगे। देखिए नियमावली के बारे में बात किया गया है, बिहार राज्य विद्यालय अध्यापक नियुक्ति, जिसमें नियुक्ति, स्थानांतरण, अनुशासनिक कार्रवाई वगैरह जो है सब कुछ यहाँ पे बताया गया है। देखिए पोस्ट जो है ना आप लोगों को पहले ही पता चल चुका होगा, उच्च माध्यमिक यानी कि इलेवन ट्वेल्व की बात की जा रही है। कितने पोस्ट आएंगे इलेवन ट्वेल्व में? 18,830। इंग्लिश में बता देता हूं 18,830 पोस्ट। और मिडिल प्राइमरी की बात करें यानी कि नाइन टू टेन की बात करें हाई स्कूल की, टीजीटी टीचर आप जो है मोटा माटी समझ लो 18,880 पद आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा, 18,880 पोस्ट। अब क्लास सिक्स टू एट के लिए जो वैकेंसी आएगी वो सबसे ज्यादा आएगी, कितनी आएगी? 31,982 वैकेंसीज आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। क्लियर हो गई। और यहां से इन्होंने जो है इसे भी डिस्क्राइब करके रखा हुआ है।
स्वीकृति की बात की गई, यानी कि जो है इसे जो है ग्रीन झंडी दिखाने की बात की जा रही है सरकार के द्वारा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे जो संशोधन वगैरह है सब ये एक्चुअली ये ना, ये जो विभागीय कार्रवाई है वो यहाँ से की जा रही है। अब देखिए इन्होंने कहा है कि जो वार्षिक व्यय भार है, ये भर्ती जब आ जाएगी तो कितने रुपए इनको खर्च करने होंगे। तो यहाँ पे देखिए पचपन अरब बारह करोड़ बारह लाख बयासी हजार चार सौ रुपए जो है साल भर में सरकार को खर्च करने होंगे, वेतन वगैरह देने के लिए पैसे खर्च करने होंगे, ठीक है। ये बात इन्होंने कही है संजय कुमार जी के द्वारा दिए। अब देखिए जो आप इंतजार कर रहे थे वो पोस्ट की, तो देखिए मैं बात कर रहा हूं सबसे पहले 11 12 की, जिन्होंने 11 12 किया है उनके लिए सब्जेक्ट मैं बता दूं, फिजिक्स के लिए 1919 पोस्ट आएगा और केमिस्ट्री के लिए एक हज़ार आठ सौ सत्तावन पोस्ट आएगा, गणित के लिए एक हज़ार छह सौ इक्यावन, one thousand six hundred fifty one, ठीक है। वनस्पति विज्ञान के लिए 561 पोस्ट, जंतु विज्ञान के लिए 400, हिंदी के लिए एक हज़ार एक सौ उनहत्तर पोस्ट और इसी तरह से आगे बढ़े तो इंग्लिश के लिए 1971 पोस्ट आपको देखने को मिलेगा। सबसे ज्यादा अभी तक में जो है सबसे ज्यादा इंग्लिश के लिए वैकेंसी आएगी। उर्दू के लिए 333, इतिहास के लिए छह सौ इक्यानवे, पाँच सौ चौरानवे राजनीति विज्ञान के लिए, अर्थशास्त्र के लिए एक सौ अड़सठ, भूगोल के लिए 501 और 505 गृह विज्ञान के लिए आपको सीट देखने को मिलेगी। मनोविज्ञान के लिए एक हज़ार एक सौ चौदह पोस्ट और समाज शास्त्र के लिए आठ सौ तिरसठ, सोशोलॉजी जिसे बोलते हैं, दर्शन शास्त्र एक सौ आठ, पाँच सौ बेरासी जो है संगीत के लिए, कंप्यूटर विज्ञान के लिए एक सौ बहत्तर, बंगला के लिए सात, अरबी के लिए चौदह, दो भोजपुरी के लिए और मैथिली के लिए एक सौ पचपन पोस्ट आपको देखने को मिलेगा। पाली भाषा के लिए भी चार पोस्ट है, इक्कीस पोस्ट फारसी के लिए, संस्कृत के लिए एक सौ छियासी, एनआरबी के लिए जो है 2704 पोस्ट है, ईपीएस के लिए छह सौ सॉरी तीन सौ तिरसठ है, बिजनेस स्टडीज के लिए 93 और 162 लेखा शास्त्र के लिए आएगी। 18,830 वैकेंसी। 11 12 के लिए मैंने बता दिया। अब देखिए class nine to ten high school जिसे कहते हैं, यहाँ पे देखिए सामाजिक विज्ञान के लिए 1922 पोस्ट, गणित के लिए 2206 पोस्ट और 2320 पोस्ट जो है विज्ञान के लिए आपको देखने को मिलेगी। हिंदी के लिए 3423 पोस्ट और तीन हज़ार चार सौ पैंसठ अंग्रेजी के लिए और संस्कृत के लिए एक हज़ार आठ सौ छप्पन पोस्ट देखने को मिलेगा। उर्दू के लिए एक हज़ार दो सौ उन्नीस और संगीत के लिए एक हज़ार अड़सठ पोस्ट, दो सौ चौरासी पोस्ट जो है ललित कला के लिए, डांस के लिए तीन सौ इक्यानवे और पाँच सौ छप्पन जो है शारीरिक शिक्षा के लिए देखने को मिल जाएगा। इसी तरह से आगे बढ़े तो मैथिली के लिए जो है अस्सी, पंद्रह अरबी के लिए, फारसी के लिए उनचास और बंगला के लिए छब्बीस, अठारह हजार आठ सौ अस्सी पोस्ट जो है आपको क्लास नाइन टेन के लिए मिलेगा, ठीक है। चलिए अब सिक्स टू एट के लिए देख लीजिए। सिक्स टू एट के लिए इन्होंने डायरेक्ट रख दिया है इकतीस हजार नौ सौ बिरासी पोस्ट।
तो मैंने सारे पोस्ट की जानकारी आपको दे दी। अब यहाँ से देखिए सैलरी की बात मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे सैलरी के बारे में भी इनको बता दिया गया है। यहाँ से देख लीजिए सैलरी जो है पचपन हजार छः सौ दस रुपये जो है दिए जाएंगे किसको, यहाँ से आप देख पाओगे। और वेट मैं यहाँ से हटा देता हूँ, तिरपन हजार नौ सौ सत्तर रुपये और उनचास हजार पचास रुपये जो है हर क्लास के लिए दिया जाएगा। यहाँ से आप देख सकते हो बेसिक पे जो है बत्तीस हजार है, इकतीस हजार है और अट्ठाईस हजार है। T A D H R A and so on आपको जो है सारी सैलरी के बारे में यहाँ पे जानकारी दे दी गई है। तो ये था बिहार सरकार की ऑफिशियल लेटर। और आपको मैं बता दूं सिलेबस देख लीजिए, पिछले साल के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर देख लीजिए और बगुले की तरह गिद्ध की तरह नजर दौड़ाकर परीक्षा की तैयारी कीजिए। मैंने सितंबर का करंट अफेयर्स डाल दिया है। अगस्त और आने वाले समय में और भी करंट अफेयर्स के साथ साथ जीके जो कि भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन से है वो देखने को आपको चैनल पे मिल जाएगा। वीडियो यहाँ तक देख लिए ना तो नीचे कमेंट करके एक बार आप लोग जय हिंद लिखिएगा तो कि, ताकि जो है मुझे पता चल सके वीडियो आपने यहाँ तक देख ली है। बाय the way जय हिंद के ब्रैकेट में आपको अपने जगह का नाम लिख देना है। अगर आप मोतिहारी डुमरिया से देख रहे हो इस वीडियो को, या फिर पटना से देख रहे हो, शेखपुरा से देख रहे हो, कहाँ से भी देख रहे हो, नीचे जो है कमेंट करके जरूर बताइएगा। मिलते हैं किसी और वीडियो में नए इन्फॉर्मेशन के साथ। वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। Have a good day.